पायल की नई नई शादी हुई थी। सुबह जल्दी उठकर जैसे ही वो अपने कमरे से बाहर निकलती है, सामने उसकी सास मिल जाती है। अरे बहू रानी, उठ गई सोकर? नहीं सासू माँ, अभी कहाँ, अभी तो मैं सो ही रही हूँ। अपनी सास से सुबह सुबह मजाक करती है। <laughs> नहीं सासू माँ, अभी मैं सो ही रही हूँ। सिर्फ मैं ही नहीं, आप भी अभी तक सो ही रहे हो। देखो तो आजकल की बहुओं को, अभी कल ही ब्याह कर आई है और अपनी सास से जबान लड़ाना शुरू कर दिया इसने। सासू माँ, मैं चलती हूँ, जब आप सोकर उठ जाना तो मुझे बता देना, मैं आपके लिए चाय बना दूंगी। अपनी बहू की जुबान से ये बातें सुनकर अब सास का दिमाग खराब हो जाता है और वो जोर जोर से चिल्लाने लगती है। अरे ओ विक्रम, जरा देख अपनी नई नवेली दुल्हन को, सुबह सुबह अपनी सास से ही बहस करने में लगी हुई है। खुद तो देर से सोकर उठी है और मुझसे कह रही है कि आप सो रही हो। सासू माँ बिस्तर पर लेटी हुई है और सो रही है और वो अपने सपने में ही बड़बड़ा रही है। तभी उसके बगल में लेटी उसकी बेटी वेदिता की आंख खुल जाती है। अरे क्या हुआ माँ, नींद में क्यों बड़बड़ा रही हो? इतने में सासू माँ की आंख खुल जाती है और वो उठकर बैठ जाती है। अह, अह, इसका मतलब मैं सपना देख रही थी। हाँ माँ, आप सपने में पता नहीं क्या क्या बड़बड़ा रही थी भाभी को। भाभी ने आपको कुछ कहा क्या? मैं अभी जाकर उन्हें समझाती हूँ। अरे वो मुझे क्या समझाएगी, मैं पुराने जमाने की सास नहीं हूँ। मैं सास बहू के टीवी सीरियल देखकर बड़ी हुई हूँ। मुझे सब पता है आजकल की बहुएं कैसी होती हैं। ये बड़ी अच्छी बात कही आपने। खैर, सुबह का वक्त है। सासू माँ अपने बिस्तर से उठ जाती है और अपने घर का मेन दरवाजा खोलती है। बाहर देखती हैं कि उनकी गाय ने बहुत सारा गोबर कर रखा है। बहू, अरे ओ बहू! अपनी सास की आवाज सुनकर उसकी बहू पायल दरवाजे के पास आ जाती है और वो भी देखती है कि घर के बाहर तो बहुत सारा गोबर पड़ा हुआ है। अरे सासू माँ, ये क्या हुआ? हमारे घर में तो बहुत बड़ा बाथरूम बना हुआ है, घर के बाहर कर दिया आपने। क्या हुआ, आपका पेट खराब है क्या? ये तू कैसी बातें कर रही है बहू, तुझे लगता है ये गोबर मैंने किया है? तो फिर किसने किया है माँ जी? तुझे इतना भी पता नहीं कि हमारे यहाँ गाय है, गाय ने ये गोबर किया है। अब जल्दी से ये गोबर उठा दे। इतना ढेर सारा गोबर देखकर पायल का मुंह बन जाता है, पर अभी नई नई शादी हुई थी तो सास की बात तो माननी ही पड़ेगी। क्या हुआ बहू, गाय हमारी माता होती है और गाय का गोबर उठाने से हमें पुण्य मिलता है। हाँ भाभी, माँ बिल्कुल सही कह रही हैं, गाय हमारी माता होती है और गाय का गोबर सुबह सुबह छूने से हमें पुण्य मिलता है। ये बात तो तुमने बिल्कुल सही कही मेरी nanad। मुझे लगता है बचपन से अपनी माँ का गोबर तुम ही उठाती आ रही हो, इसीलिए तो तुमने इतना सारा पुण्य कमा लिया है, है ना?
पायल के मुंह से इतना सुनते ही उसकी ननद और सास दोनों नाराज हो जाती हैं। इतने में वहां पर पायल का पति आ जाता है।
अरे माँ वेदिता, सुबह सुबह घर के बाहर क्या कर रही हो तुम लोग?
देखो ना भैया, हमने भाभी से कहा कि गाय हमारी माता होती है और माता का गोबर उठाने से पुण्य मिलता है, तो ये हमसे कह रही हैं कि अपनी माँ का गोबर उठाए करो।
पायल, ये तुम क्या कह रही हो मेरी बहन से?
अरे मैंने कुछ नहीं कहा, आपकी बहन ने तो कहा कि माता का गोबर उठाने से पुण्य मिलता है।
अरे वो तो कहावत है, तुम्हें गोबर उठाना है तो उठाओ या फिर साफ साफ बता दो कि नहीं उठाना है। सुबह सुबह यहाँ पर टाइम पास मत करो।
वेरी गुड बेटा, क्या बात कही है तूने। आप लोग परेशान मत हो, मुझे गोबर उठाने का बहुत पुराना एक्सपीरियंस है। मेरे घर में बहुत सारी गाय और भैंसें थी, सभी का गोबर मैं ही उठाया करती थी। इतना कहकर पायल सारा गोबर साफ कर देती है। पायल सबके लिए चाय बनाती है। सभी लोग चाय नाश्ता करके आराम करने लगते हैं। विक्रम अपने काम पर चला जाता है। इधर पायल की सास और ननद अपनी बहू के खिलाफ कुछ प्लानिंग करने लगते हैं। माँ, मेरे दिमाग में एक बहुत अच्छा आइडिया है, ऐसा आइडिया जो कि आज तक किसी भी टीवी सीरियल में इस्तेमाल नहीं किया गया। अरे तो जल्दी बताना, डायलॉग बाजी करने की क्या जरूरत है। भाभी से फिर से गोबर उठवाते हैं, बड़ा मजा आएगा। मजा तो आएगा, लेकिन उसके लिए गोबर होना भी तो चाहिए। अब गाय से कह तो सकते नहीं कि हमें गोबर की जरूरत है, जल्दी से हक दो। ये रही जादू की पुड़िया, इसे गाय को खिला देंगे जिससे उसका पेट खराब हो जाएगा। गाय को चारा डालते समय पायल की ननद और सास मिलकर उसके चारे में कोई दवा मिला देते हैं। अब देखना माँ, अब गोबर की कमी नहीं होगी आज के दिन। ऐसा कर, इसे खूंटे से खोल देते हैं। सास और ननद मिलकर गाय को खूंटे से खोल देती हैं। गाय चारा खाती है और थोड़ी ही देर बाद पूरे आंगन में गोबर करने लगती है। माँ, माँ, जल्दी आओ, कमाल हो गया। अरे क्यों चिल्ला रही है बेटा, क्या हो गया? ये देखो माँ, पूरा आंगन गोबर से भर चुका है। अब जा, जल्दी से बहू को बुला कर ला। मैं अभी भाभी को भेजती हूँ आपके पास। वेदिता अपनी भाभी को आंगन में भेज देती है और खुद कमरे में आराम करने लगती है। बहू, ये देखो ना, गाय ने कितना सारा गोबर कर दिया, अब जल्दी से इसे साफ कर दे। इतना सारा गोबर, वो भी सिर्फ एक गाय ने? माँ जी, मुझे लगता है अपनी गाय का पेट खराब हो गया है। अरे बहू को कैसे पता चला? खैर मैं सास हूँ, हार नहीं माननी। अरे माँ जी, क्या सोच रही हो, पूरे आंगन को गंदा कर दिया इस गाय ने। मुझे कुछ नहीं पता, अब जल्दी से सारी सफाई कर दे, वरना रात में तेरा पति आएगा तो उसे बहुत बेकार लगेगा। पायल को अपनी सास और ननद के ऊपर थोड़ा बहुत शक हो गया था, लेकिन उस समय उसने कुछ नहीं कहा और एक घंटे के अंदर सारा आंगन साफ कर दिया। अब दोनों सास और ननद अपने कमरे में बैठकर मजे कर रही हैं।
गोबर साफ़ करते करते मेरे अंदर से भी गोबर की बदबू आने लगी है, जाकर नहा लेती हूँ। देखा माँ उस बुढ़िया का कमाल, अभी तो हमारी गाय ने ज़्यादा गोबर किया ही नहीं है। शाम तक देखना गोबर का भंडार खड़ा हो जाएगा आँगन में। सारा गोबर भाभी से साफ़ करवाएँगे। बहुत मज़े ले रही थी ना आपके। पायल बाथरूम की तरफ़ बढ़ रही थी, लेकिन तभी उसने अपनी सास और ननद के बीच की सारी बातें सुन ली। अच्छा तो ये सब कुछ मेरी प्यारी ननद और मेरी सासू माँ ने मिलकर किया है। मैं उस तरह की बहू तो हूँ नहीं जो अपनी सास की बुराई अपने पति से करे। अब जो भी करना है मुझे ही करना है। सास और ननद अपने कमरे में बैठकर टीवी देख रही थी। इसी बात का फ़ायदा उठाकर पायल नहाने का प्लान कैंसिल कर देती है और अपनी गाय के पास चली जाती है। गाय माता, मेरी सास और ननद को माफ़ कर देना। मुझे परेशान करने के लिए उन दोनों ने आपको परेशान किया है। आपका पेट खराब हो गया और आपको तकलीफ़ भी हो रही होगी, लेकिन आप किसी से कह नहीं सकती। दोपहर का वक्त हो रहा है, यहाँ धूप में आप खड़ी रहोगी तो बीमार हो जाओगी। चलो मेरे साथ, आप भी घर के अंदर चलो, आखिर आप हमारी माता जी हो। पायल अपनी सास का कमरा बाहर से बंद कर देती है, जिसका पता उन्हें नहीं लगता, और गाय को घर के अंदर ले आती है। हे गाय माता, अब तुम इस पूरे घर में आराम करो, यहाँ पर तुम्हें धूप नहीं लगेगी, मैं जरा नहा कर आती हूँ। पायल नहाने चली जाती है, लेकिन कुछ ही देर में गाय घर के अंदर जगह जगह गोबर कर देती है। सोफे पर, बेड पर, यहाँ तक कि किचन के अंदर तक वो गोबर करने लगती है। अरे माँ जी, वेदिता, ये देखो क्या हो गया। पायल उनके कमरे की कुंडी बाहर से खोल देती है और उन्हें बाहर बुला लेती है। अब उसकी सास और ननद देखते हैं कि घर के अंदर हर जगह गोबर पड़ा हुआ है, जिसे देखकर दोनों परेशान हो जाती हैं। उसका पति भी वहाँ पर आ जाता है।
अरे माँ पायल वेदिता, ये क्या हो गया? हमारे पास केवल एक गाय है, इतना सारा गोबर कर दिया उसने, घर के अंदर कैसे आई?
हमें क्या पता बेटा, बहू, कहीं तूने जानबूझकर तो गाय को घर के अंदर नहीं छोड़ दिया। माँ जी, आपको तो पता ही है पूरे आँगन का गोबर साफ़ करके मैं तो नहाने चली गई थी, अभी अभी आई हूँ।
हम्म लगता है गाय का पेट खराब हो गया है। मैं डॉक्टर को बुलाकर लाता हूँ। माँ वेदिता पायल, तुम तीनों मिलकर जल्दी से सफ़ाई कर दो, वरना डॉक्टर साहब क्या सोचेंगे।
विक्रम वहाँ से चला जाता है। तभी गाय घर के अंदर आ जाती है और बेहोश होकर गिर जाती है। वेदिता, ये सब कुछ हमारी वजह से ही हुआ है। बहू से बदला लेने के चक्कर में हमने अपनी गाय माता को ही बीमार कर दिया। अब तीनों लोग मिलकर पूरा घर साफ़ करती हैं। वेदिता जिसने कभी गोबर छुआ भी नहीं था, वो भी अब गोबर साफ़ करने लगती है। सफ़ाई होने के बाद डॉक्टर साहब आ जाते हैं।
हम्म लगता है आपकी गाय ने कुछ बुरा खा लिया है। एक हफ़्ते लगेंगे इसके पेट सही होने में। अच्छा हुआ आपने बुला लिया, वरना कुछ भी हो सकता था।
ये सब कुछ हमारी वजह से हुआ है।
ये तुम क्या कह रही हो माँ?
पायल की सास सारी सच्चाई अपने बेटे और डॉक्टर के सामने बता देती है।
आज के जमाने की सास होने के बावजूद आप अपनी बहू के साथ ये सब करती हैं?
इतना कहकर डॉक्टर वहाँ से चला जाता है। ये सब कुछ saas bahu वाले टीवी सीरियल देखने का नतीजा है। टीवी सीरियल देखना चाहिए, लेकिन उसका प्रभाव खुद के ऊपर नहीं पड़ने देना चाहिए। हमें माफ़ कर देना बहू। पायल की सास और ननद पायल से माफ़ी मांगती हैं और उसके बाद मिलजुल कर बहुत ही प्रेम से आपस में रहने लगती हैं।